हेलो बच्चो च्वानी यूजी किरिशन चैनल में आपका श्वागत हैं बच्चो आज हम मिड लाइन टेस्ट है 2022 विशेगड़ी की सभी प्रेशनों को हल करेंगे यह जो मिड लाइन टेस्ट है यह आपके कच्चा नौवी में प्रिवेश करते ही इसके पेरे बेश लाइन टेस्ट आपने पर इक्चा टेस्ट है दिया होगा जिसमें आपके सिक्चा के सिस्तर की है उसकी जांच की गई इसके बाद आपको मिड लाइन टेस्ट देना है तो आपके विद्धियाल है मैं यह मिद्लाइन टेस्ट आपको निर्दारी समय पर देना है तो हम इसके विशे में पूरा अपडेट इसे वीडियो में देने वाले हैं वीडियो में बने रहे हैं अगर आपके दौरा हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो चैनल को स्क्राइब कर लें और वेल आइकन को फ्रेस कर लें जैसे कि वीडियो को नोटके से आपको राप्त होते रहेगी एवं वीडियो को लाइक एवं शेयर जरू करें बच्चों हम देखेंगे आज का जो मिडलाइन टेस्ट है इसको हम कैसे हल करेंगे बहुत से बच्चों को यह जो है हल करने मां सुविधा जाती है आपकी सुविधा की दरिष्टी से इस वीडियो को बनाया गया है जिससे आप कैसे हल करेंगे उसको सीख लेंगे तो हम देखेंगे यहां पर मिडलाइन टेस्ट तो है है दो हजार बाइस तेस कक्षा नौभी यहां पर हम क्योंकि नौभी में ये टेस्ट हो गए तो यहां पर हम नौभी लग देंगे यहां देनाग जिसस देनाग का आपका प्रह यह यह 50 अंक का यह हल अगर लड़का है तो लड़की यह ग लड़की यह आप इसमें बाक्स में ठीक लगा देंगे कि कि सतर सिमने देखेंगे हम 3 cảm x 3 ग तर यहां पर अंक लेते हैं तो आपको यह स्तर प्राप्त होका। नमबर एक क्रपया प्रश्णों के शाथ में दिये गए शवी निर्देशों को ध्यान से पढ़ें। जी पहला निर्देश है। दूसरा है यह परिक्षा नहीं है। आप लोग निश्चिंत हो जाएं कि यह आपकी परिक्षा नहीं है। बिध्यार्तियों प्रश्णों को सहि अगर की जाँच है। जिसमें आपके पास बुद्धी कितनी है। आप कितनी सिक्षा में सिक्षा में उसकी जाँच इसे टेस्ट के माद्दे हमसे होगा। तीसरा जो है प्रश्णों को खल करने की शमय अधरी जो है 90 मिनिट है। इसका जो समय है आप खल कर सकेंगे 90 बात देखेंगे हम परेशन पहला है सुनाली ॥े एक दुकान से सड़ुसट रुपे का समान खरीदा और उसने दुकानदार को सो रुपे का नोट दिया दुकानदार सुनाली को कितने रुपे लोटाएगा हम देखेंगे आप इसमें जो है सुनाली नए एक दुकान से यहां लिख देंगे हम शुनाली ने एक दुकान से 67 रुपे का शमान खरीदा अब उसने दुकान दार को यहां लिख देंगे हम दुकान दार को कितने रुपे दिए 100 रुपे दिए अब इसमें से हमको कितने रुपे बापिस होंगे यह ग्याद करना है 100 रुपे दिए तो हम यहां पर क्या करेंगे 100 रुपे माइनस 66 कर देंगे तो इसमें हमारा जो है कितना निकल जाएगा यहां हम उसको रबकार में ऐसी कर सकते हैं 100 में से 67 को गटा देंगे तो सुन में से 7 नहीं गटेगा इसलिए सुनके माने 10 10 में 7 गए तो 3 यहां बचा यहां उधार लिए थे हमने यहां बचा 9 नौ में 6 गए तो 3 और यहां कुछ नहीं बचा इस प्रकार हम यहां पर हल कर सकते हैं तो इसका जो अंसर है तो सुनाली को दुकानदार 23ंग बाफस करेगा इसके बाद देखेंगे हम प्रष्णे। दूसरा क्या है दिये गए प्रष्ण को हल राइख से में उत्तर लिखें हमको क्या करना है इसमें इसमें हमको 674 गुड़ित आठ है तो यहां पर हम लिख देंगे 674 गुड़ित आठ बराबर तो हम क्यों कर देंगे 674 में गुड़ा कर देंगे 8 का आठ का हम गुड़ा कर देंगे तो आठ चव बतिस बतिस के दो आठ का है तीन 58 सथी 56 तो यहां 56 में हम तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 69 हो जाएगा फिर आठ का पढ़ा हम छे बार पढ़ेंगे तो यहां पर त्रेवपन जाएगा यहां पर हमारा जो गुड़ा है वो कितना आया हमारा त्रेवपन ब्यान्वी है उनन चास हो आता तो इसमें हमने तीन जोड़े थे तो उसके बाद ऐसा हमारा अंसर हो जाए तो अंसर हमारा इस फ्रकार से निकल जाएगा त्रेवपन ब्यान्वी है यह बाकस में हमने इसको बहर दिया है इसके बाद हम देखेंगे बच्चों प्रेशन तीसरा है अब उन्हों ने एक बुक स्टोर से पांसो चुरत्तर रुपे की किताबें तथा दोसो चोविस रुपे की काफियां खरी दी बताईए अब इनों कुल कितने रुपे खर्च किये हैं अब इसको हमको क्या करना है अविनों ने क्या किया है हल में हम लिख देंगे यही से हल कर लेते हैं हल वर आवा अविनों ने किताबे कितने खरीदी? किताबे जो है खरीदी? 574 रुपे की कित्ते के 574 रुपय के और काफिया काफिया है 224 रुपय के इसको हम क्या करेंगे जोड़ देंगे जोड़ेंगे तो चार चार आठ हो जाएंगे साथ दो नो और पांच दो साथ तो अभी नो ने यहां पर उत्तर लिख देंगे हम अभी नो ने कुल रुपय कितने 798 रुपय खर्ज कि इस वरकार से इसका हल हो जाएगा इसके बाद देखिएंगे हम प्रशने तीन दिये गए प्रशने को हल करके बाक्स में उत्तर लिखेंगे अब इसको हल करना है हमको तो इसके लिए थोड़ा बड़ी विदी है इसमें तो हमें इसको कैसे हल करेंगे तो हमारे पास है संग्या एक सही तीन बटे चार धन पांस सही तीन बटे चार बरावर क्या करेंगे हम बरावर यहां करेंगे हम तो तीन और एक चार धन तीन बटे चार इसके बाद धन पांच धन चार धन तीन बटे यहां जोड़ेंगे इसके बाद हम क्या करेंगे इसको हम जोड़ेंगे तो यहां पर चार और तीन साथ बटे चार धन यहां क्या करेंगे हम इसको भी हम झोड़ींगे तो यहां जो है अब यहां क्या करेंगे हम पांच का गुणा चार में करेंगे 520 दन तीन है तो 520 और 3 तेश 23 बिटे यहां जाएगा चार इसके बाद इसको हल करेंगे हम तो हल करने पर यहां पर देखिंगे हम साथ चार धन पांच गुड़ी चार धन तीन बटे चार यह हम के करेंगे बराबर दोनों संक्या हर की अंसर हर है तो हरी संक्या जो है बराबर नीचे की चार ही चार है तो इसको हम क्या करेंगे इसको हम इसमें जोड़ देंगे तो यहां हो जाएगा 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 हम रभकार में 30, 4, यहां पर भाग देंगे, या भाग भी देंगे या काट भी देते सें, तो इसको हम काटना है तो काट भी देंगे और भाग देना तो भाग भी देंगे, दो दूनी 4 और 15 दूनी 30 इस प्रकार से यहां पर हम भाग देंगे तो सीधा हमारा येत्तर आजाएगा तो इसका अंसर जो है यहां पर फिर हम इसको क्या करेंगे 15 बटे 2 अब इसको हम सीधी सीधे भाग देंगे तो यहां भाग देंगे हम रबकार में 15 भागित 2 7 दूनी 14 यहां बचा एक एक दो में एक का भाग नहीं जाएगा इसलिए यहां दसमलो और यहां शुन तो 5 दूनी 10 यहां 10 कर देंगे और यहां तो इस प्रकार यहां पर जो आजाएगा 7 दसमलो पाँच एंसर जाएगा बरावर 7 दसमलो पाँच तो इस प्रकार यहां थोड़ी बड़ी इसकी जो है बड़ी है पर हमने इसको छोटा करके बताए जगे कम होने के कारण इसके बाद देखेंगे हम यहां पर खाली बाक समें छोटा और बड़ा और बरावर का निसान जो है कौन से संके किसी छोटी बड़ी है वो हम यहां पर देखेंगे देखे आप यह संक्या जो है 28 बड़ा है यहाँ पर हम बड़ा के निसान लगाएंगे यह वाला जो बड़ा के निसान लगा दिये अब यहां देखिए माइनस दो है और यहां माइनस एक है तो यह संक्या से यह वाली संक्या छोटी है तो छोटी वाली जिनिसान लगा देंगे में इसके बाद देखेंगे अब यहां पर यहां देखेंगे जशिञाल के है यहाँ य accepts और यहाँ गुडई-4 यहां अधी तो यहां बहत्ति सिर्टा इसके बाद देखेंगे हम अगला प्रश्न है अगला जो प्रश्न है इसमें हम देखेंगे इसमें क्या है दी गई आकरती के छायंकित भाग को भिन्ने के रूप में लिखिए अब देखिए आप यहाँ पर छायंकित भाग को हमको देखना है तो पूरे भाग को गिल लेंगे हम पहले एक, दो, ती, चार, पॉंच और छे यहाँ पर पॉर्शना है दी गई आकरती के छायंकित भाग को भिन्ने के रूप में लिखें यहां पर चाहिंग की द्वाग एक ही दिख रहा है हमको तो यहां पर हम कर देंगे एक और खाली वाक्स गुन लेंगे एक दो तीन चार पांच तो यहां एक खाली कितने है पांच है और चाहिंग की द्वाग है कितने एक है तो एक बटे 6 यहां पर आजाएगा इसके बात दे प्रेशन साथवा है खाली बाग से में सही शंक्या लिखें, तो सही शंक्या लिखने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहां पर भाग करना पड़ेगा, तो हम भाग करेंगे, 823 भागित, यहां पर हमें, फिर भाग करींगे, हम 71 बाग करेंगे, 7 यहां पर बारा है, 7 बाकर नहीं आएगा, 7 बाग करना पर 7 यहां आगा, फिर साथ यहां यहां बचा पांच और यह तीन फिर इसके बाद मैं सती सती एकुन चास यहां पर एकुन चास इस प्रकार यहां हम लिख देंगे और घटा देंगे यहां बचे गचा यहां पर हम जब घटाएंगे यहां चार बचेगा तो इस प्रकार से यहां पर 6 पल गटाना है 6 पल हम लिख देंगे माइनस करेंगे तो यहां पर 117 और 6 पल यहां पर दो आ जाएगा तो इस प्रकार से इसका हल हो जाएगा इसके बार देखेंगे हम प्रेशन आठ रोहन ने मुकेश से बारा सो रुपए उधार लिए और रोहन ने मुकेश को एक सो पचास रुपए प्रति महां करके पापस लोटा है तो कर्ज छुकता होने में कितने महां लगेंगे अब इसको हम कैसे करेंगे इसमें हम एक माह में जो कर्ज चुका रहा है रोहन रोहन के द्वारा जो है कर्ज हल बराबर रोहन जो है रोहन की कर्ज चुकाने की अबदी कर्ज चुकाने की अबदी कितनी है यह हमको ग्याद करना है यह ग्याद करना है एक सो पचास रोपे प्रती माह करके बापस लोटा रहा है तो उसको कितने मेहने में कर्ज चुका न होगा यह तो प्रती माह कितना कर्ज चुका रहा है यहाँ पर हम लिख देंगे प्रती माह कर्ज चुकाने की रासी कितनी है एक सो पचास रोपे अब एक सो पचास रोपे जो है कितने माहें ऐसे लगेंगे जिसको कर्ज चुकाने में पूरा हो जाएगा एक सो पचास में हम क्या करेंगे यहां एक सो पचास गुडित आठ को कर देंगे इसमें हम गुड़ा कर देंगे तो बराबर जो है कितना हो जाएगा बारा सो रोपे हो जाएगा तो यहां हम फिर हल लिख देंगे अंसर लिख देंगे इसका अंसर हो जाएगा रोहन जो है आट माहे में मुक्यस को कर्ज चुकाएगा यह अंसर हो जाएगा इसके बाद देखेंगे हम एक काफी की कीमत अगला प्रेशन है एक काफी कीमत पंद रोपय है तो एक दर्जन काफियां की कीमत कितनी होगी अब देखें आप एक काफी की कीमत कितनी है पंद रोपय है तो एक दर्जन में कितनी संक्य होती है यहां पर हम सीधा सीधा कर लेंगे एक दर्जन की शंक्या बराबर बारा एक दर्जन में बारा की शंक्या होती है तो हम सीधा सीधा कर लेंगे कि एक दर्जन का पर तो बारा पंद्रा गुडित बारा कर देंगे हम बराबर पंद्रा गुडित बारा कर देंगे तो यहां हम 15 में 12 को गोना कर देंगे यहां देखें हम 15 गुड़ित 12 पांथ दुनी 10 के सुन हाथ के एक दो एक कम दो और एक तीन फिर यहां पांच एक कम पांच एक कम एक यहां इनको जोड़ देंगे जीरो आठ एक यहां अब यहां पर जो हैं एक काफी कीमत पन रोपे थी यहां एक दर्जन काफी की कीमत कितनी होगी यहां एक दर्जन काफी की कीमत हैं लेक देंगे अंसर में क laissez की ऑफी की कीमत 180 रुपए इसके बाद देखेंगे हम खाली वाक्स में सही शंक्या लिखेंगे अब खाली वाक्स में सही शंक्या के लिकेंगे देखेंगे हम देखें आँ पर 18 धन 15 मानस 13 धन 6 मानस 17 तो इसको हम क्या करेंगे इसको सीधे सीधे हम जोड़ देंगे तो 18 15 को जोड़ेंगे तो 33 हो जाएगा जी 33 हो गया रिंड 13 धन 6 तो 13 और 6 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 19 हो जाएगा अब बराबर यहां हो जाएगा फिर 17 यहां क्या करेंगे माइनस 17 करेंगे तो हम क्या करेंगे यहां पर 19 में से 17 घटाएंगे बराबर दो जाएगा तो यहां हम संक्या खाली यहां में दो लिख देंगे तो इस प्रकार से यह हमारा हल हो जाएगा इसके बाद देखेंगे हम एक हास्टल में कक्षा 11 की 36 जात्र है जिनमें से 20 चात्र कला संकाई की तता будете से विद्यान संकाई की है तो कला संकाई और विद्यान संकाई की जात्रों में क्या पात होगा तो इसके लिए हम देखेंगे, देखें आप 36 और 20 घटाएंगे, 16 बचेंगे, 20 शात्र का हम अनपात ने गाएंगे, तो यहां पर हमारा जो यहां अनपात जो बैठेगा, 20 और 16 में हम देखेंगे, तो इस संक्राप पूरा पूरा अनपात बैठेगा, तो पांच औन पांच चार इसमें शहियांसा आ जाएगा इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न वारवा एक कक्षा में 42 छात्र थे डाक्टर द्वारा प्रतेक छात्र को पांच पांच बिटामिन्स की गोलिया दी गई तो बताएए कि डाक्टर ने कुल कितनी बिटामिन्स की गोलिया बाटी अब देखेंगे आप यहां पर एक कक्षा में 42 छात्र थे यहां हल लिख देंगे हम 42 गोडित 5 क्या करेंगे सीधे सीधे हम इसमें गोड़ा कर देंगे तो 42 गोडित 5 इसका गोड़ा करेंगे सीधे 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 आंसर लिख देंगे आंसर बराबर ए ए ए ए एस बराबर कितने 210 विटामिन्स की गोलिया जो है बाटी है इसके बाद अगला प्रस्ण है अगला प्रस्ण हमारा जो है तीरा है दी गई आकरती में एक बटे चार भाग को चायंकित कीजिए इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा कुल खाने की संक्या हमको गिनना पड़ेगा तो यहां पर हम गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पंच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, वारा, तीरा, चब्दा, पंद्रा, सोला, सत्रा, ठारा, उनने, बीस बीस जो है, कुल खाने है, तो यहां लिकिन कुल खाने की संक्या है, कितने है, बीस बीस, अब चाहिं की दभाग करना हमको, तो अब यहां क्या करेंगे, बीस का एक बटे, चार भाग, अब बीस का एक बटे, चार भाग करेंगे हम, तो यहां लिकिनगे, बीस गुडित, एक बटे, चार, तो यहां हम 4 एकम 4 कर देंगे और 5, 4, 20 यहां हम 5 से इसको काड़ देंगे अब हमारे पास क्या बचेगा यहां पर हमारे पास बचेगा 5 तो यह 5 हमारा जो है अब हम कै करेंगे इन एक बटे 4 भाग को शाहिंकित कीजे तो कितने खाने हमको चाहिंकित करना है एक, दो, तीन, चार और ये पांच जह हम पांच खाने इसमें चाहिंकित कर देंगे इस तरह हम इसको हल कर लेंगे ये हमने पांच बाग को चाहिंकित कर दिया तो इस प्रकार से इसको हल कर लेंगे इसके बाद देखेंगे अगला प्रेशन है अगला प्रेशन है हमारा चवुदा और चवुदा में क्या है चवुदा में खाली वाक्स में सही क्रम संख्या लिखें खाली वाक्स में क्या करना हमको सही संख्या लिखना है तो हम देखेंगे 0.7 है गुरित 0.5 हम क्या करेंगे इसका गुणा इसम कर देंगे तो साथ का पाड़ा हम पाँच वार पढ़ेंगे पन सत्ता पैंटीस यहां पर आ जाएगा अब यहां हम देखेंगे तो यहां जीरो के बाद दसमलो लगा यहां भी जीरो के बाद दसमलो लगा है बराबर यहां संक्या हमको लिखना है इसमें ज्यादा हमको कुछ नहीं करना है इसके लिए भी हमको यह विद्धी है यहां जो उत्तर आजाएगा जीरो दसमलो छे इसका उत्तर आजाएगा इसके बाद देखेंगे प्रेशन शूला अंकों दो साथ तीन एक से बनने वाले चार अंकों की सबसे बड़ी संक्या अब देखेंगे आप सबसे बड़ी संक्या हमको बनाना है यहां देखेंगे करम से बनाएंगे एक दो तीन और साथ ऐसा हमको करम इसमें ढूड़ना है तो देखेंगे हम एक, दो, तीन, साथ, सबसे बड़ी संक्या यह बन जाएगे अंकों दो, साथ, तीन, एक से बनने वाली चार अंकों की सबसे बड़ी संक्या हमको देखना है देखें आप यहाँ पर सबसे बड़ी संक्या है, इसमें हम गिनेंगे साथ पिर इसके बढ़ तीन इसके बाद दो इसके बढ़ एक यहां देखेंगे हैं वो संक्या कहा पर हैं साथ तीन दो एक तो यह वाली संक्या जो है सबसे बड़ी है चार रंगों के बनने वाली है इसके बाद देखेंगे प्रशन 17 सबसे छोटी प्राकर्ट संक्य कुन सी है जो सबसे छोटी प्राकर्ट संक्या है वो एक है इसमें हम चाही निसान लगा लेंगे इसके बाद देखेंगे हम संक्या 5 के प्रथम 4 गुनाज लिखिए अब प्रथम संक्या जो है प्रथम चार गुणाज अब यहां पर हल लिख देंगे हम बराबर और यहां कर देंगे हम पाँच पाँच दुनी तस तिरी पंद्रा चव बीश पंचे पच्चीश चिकष चीख यह हमने शंक्या पांच के प्रथम चार गुणाज को लेखा इस प्रकार हम लेख देंगे पाँच तेस पंद्रां बीस प battery और जो kicking इसके बाद देखेंगे हम बच्चों आपको यह समझ में आया होगा इसके बाद देखेंगे हम प्रश्णोनेश विकास अपनी मासिक आमदानी का 55 प्रश्चत हिस्सा खर्च कर देता है यह उसकी मासिक आए 12,000 रुपए है तो वह प्रतिमाय कितनी बचत कर लेता है अब खर्च करने की जो रासी है वो हमको ग्याद करना है तो खर्च रासी हल ल जाए का देखेंगे हम 12,000 तो यह है आए है अब इसमें खर्च कितने कर रहा है पच्पन प्रस्चत तो यहां हम 55 लेख देंगे और इसको हम 100 से कर देंगे यह 200 से यह 200 कट गए बराबर यहां क्या बच्चा यहां बच्चा 120 गुडित 55 एक सो बीस में हम यहां पर गुणा क कर देंगे तो यहां 120 गुडित 55 कर देंगे 500 लमशन 5 लनी 10 के सुन हथ के 1 जोडने पर 6600 अब हम क्या करेंगे इसको इतनी रासी जो है यहां पर 6600 रासी जो है खर्च हो रही है खर्च रासी कितनी हो रही है रासी बराबर 6600 बारह हजार में से 12000 मैंस 6600 कर देंगे इसमें साम इसको गटा देंगे कैसे गटाइंगे देखियाप यहां 12000 मैंसे 6600 हो गटाना 6600 गटाना है चुन में चुन गए चुन में चुन गए यहां बचा 10, 10 में 6 गए 4, यहां बचा 11, 11 में 6 गए तो 5, यहां कुछ ने बचा, तो यहां बचा 5,400 रुपए, इस प्रकार सरल विदी से भी हम इसको हल कर सकते हैं, तो इसमें जो आंसर आ जायागा, बच्चत का बच्चत का बरावर 5,400 रुपए है, इस प्रकार इसको हल कर लेंगे, इसके बाद देखेंगे बच्चों, संक्या प्रशन बीश है, 0 दसम लोग 4, 6 में कितना जोड़ें कि एक प्राप्त होगी, यहां पर चार आफसन हैं, अब हम इसी संक्या को इन में जोड़े जोड़ेंगे, तो अलग-अलग संक्या प्राप्त होगी, लेकिन इस संक्या को इस से जोड़ेंगे, तो यह एक प्राप्त होगा, इसलिए यह वाली से ही आएगी, इसके बाद अगला प्रशन है, प्रशन है, संक्या रेका पर 4 माइनस दीन को दर्स आई है, संक्या रेका यहां पर बनी है माइनस एधर और प्लस एधर तो हम देखेंगे सबसे पहले हम को हम गिनेंगे प्लस वाली तो एक दो तीन चार यहां पर चार को हम दर्सा देंगे और माइनस वाली एधर है तो हम यहां से गिनेंगे एक दो तीन यहां पर यह माइनस तीन इस प्रकार से इसमें संक्या प्रदस्षित हो जाएगी इसके बाद देखेंगे हम अगला अगला जो है प्रशन है संक्या तीन सही पांज बटे साथ कि तुल एक भी ने लिखिये कि यहां हम इसको हम करेंगे साथ बड़ाबर साथ बड़ावर साथ एकक्ष्म यहां इसका हम संक्या जाएगा साथ तरी 21 बटे ये साथ धन धन यहां पर जो है पांच हो जाएगा धन यहां पांच बराबर 21 पर 26 बटे शाथ तो इसको हम क्या करेंगे भाग देंगे तो 26 में हम चाथ का भाग देंगे साथ चब बटाइस तरी 21 होता है तो यहां तीन वार भाग है सअथ तरी 21 यहां बचे पांच फिर यहां जुए भाग नहीं जाएगा इसलिए दसमलो और यहां शुन तो सती सती 5 21 एस प्रकार से यहां जो तुल है यहां हमारा जो अंसर है इस व्रकार से आ जाएगा 3.60 इसके बाद देखें के हम प्रशन 23 बिने तीन क्रामा का दिनों में क्राम से दो गंटे तीन गंटे एक गंटे ब्याम करता है उसके प्रती दिन ब्याम करने के और सब गंटे क्या है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इस संके को जोड़िंगे दो धन तीन धन एक अब बरावर क्या करेंगे इसको जोड़ देंगे दो और तीन पांच और एक छे अब यहां बटे कितने दिन तीन अब हम यहां इसको क्या करेंगे शे बटे तीन को तीन एकम तीन तीन दूनी छे तो इस प्रकार से कड़ जाएगा तो दो दिन प्रती दिन कितने घंटे प्रती दिन तर्म जाएगा प्रती दिन जो है बिने दो गंटे दो गंटे बियाम करता है इस प्रकार से कांसर जाएगा इसके बाद देखेंगे हम अगला प्रेशने जो है देखेंगे यहां पर हम देखेंगे प्रेशने प्रेशने चोवीश में क्या है प्रेशने चोवीश में है 75 का 40 प्रस्षत हिस्सक कितना होगा अब इसका 40 प्रस्षत का जो हिस्सा हमको ग्याद करना है वो हमको ग्याद करेंगे तो हम यहां देखेंगे आप सीधा सीधा हम 40 प्रस्षत निकाल रहा है तो ये भी नहीं हो सकता है ये भी नहीं हो सकता है लेकिन ये वाली जो संकया है थीज चालिस प्रस्थ पच्छतर का इतना हो जाएगा इसके बाद देखेंगे प्रसने संकया पच्छीस 7 बटे 8 और 4 बटे 7 का गुणनफल ग्याद कीजिए तो इसका गुड़न पड़ ग्याद करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा पहले हम हल करेंगे इसको तो साथ बटे आठ गुड़ित चार बटे शाथ यह हमारी शंक्या है और हम इसमें क्या करेंगे देखिए यहाँ पर यहाँ पर इसको हल करेंगे तो हम यह साथ से यह साथ को काड़ देंगे अब हमारे पास कुन से संक्या होती चार बटे आठ यह हमारे पास संक्या बची अब इसको भी हम काड़ देंगे चार एक कम चार चार दुनी आठ तो हमारे पास अब यहाँ पर टूटल संक्या बची ए एक बटे दो हम एक में दो का भाग देंगे तो कितना आएगा 0.5 आप भाग देख लिएंगे एंसर लिख देंगे हम यहां पर 0.5 इसके बाद देखेंगे हम 26 वब प्रशने चंके 90 को दो अनुपात तीन के अनुपात में बाटिये हैं अब यहां देखेंगे हम इसको थोड़ा हल करके देखा देते हैं आपको हमको क्या करना है दो अनुपात बराबर दो गुडित 90 बटे दो धन तीन बराबर यहां हम देखेंगे 90 में दो का गुणा कर देंगे तो यहां 180 और यहां दो धन तीन यहां हम जोड़ देंगे तो 180 बटे 5 है जाएगा अब 180 को हम कार्ड भी सकते हैं और भाग भी दे सकते हैं तो हम इसको बराबर कर देंगे अगर भाग देंगे तो कैस कितना आएगा यहां भाग देंगे पूरा पूरा 36 यहां पर प्राप्त हो जाएगा इसके बाद देखेंगे हम दूसरी जो है तीन अनपात बराबर तो यहां पर तीन गुडित नब्बे बटे यहां पर भी पांच जाएगा बराबर यहां पर अब नब्बे में तीन का गुड़ा करेंगे दोसो शत्तर बटे यहां पर पांच और इसको भी जब हम भाग देंगे तो चववन यहां पर प्राप्त हो जाएगा तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं देखे आप हम अगर इसको अनपात में लिखेंगे तो देखे 36 अनपात 54 इनका जो है अनसर आ जाएगा इसके बाद देखेंगे प्रशन 27 शंक्या 21.6 को 9 से भाग दीजिए अब शंक्या हमार पास बज़े है कि 28.6 को भाग दीना 9 से तो 9 दूनी 18 9 दूनी 18 यहां पर 18 आ गया गटा देंगे तो 3 यहां पर बज़ेगा और यहां 6 अब इसके बाद में 10.6 है तो यहां 10.6 है 9 4 36 यह 36 अब यहां 10.6 लगा हमारा तो यहां पर 10.6 लग जाएगा तो उत्तर कितना जाएगा अंसर इसका अंसर वरावर 2.4 यह हमारा हलो गया इसके बाद देखेंगे प्रशन 28 शौम्या को विध्याले के मासिक टेस्ट में 25 में से 15 अंक प्राप्त हुए तो उसी कितने प्रस्यत अंक प्राप्त हुए अब देखेंगे हम यहां पर 15 गुणित 100 बठे यहां पर 25 कर देंगे 25 एकम 25 और 25 चौव 100 यहां को जाएगा बराबार 15 चौव 60 15 गुणा 4 में क्योंकि यहां 4 बचा और यहां 15 15 चौव 60 यहां 60 प्रस्यत अंक द्राप्त हुए तो त्रोम में उत्तर में लिख देंगे हम शौम्या को साथ प्रस्यत अंक प्राप्त हुए है इस फ्रकास है इसके बाद देखेंगे हम प्रस्ट 29 शंख्या 35 एक्तालिस में तीन और चार के इस्तानी मान को ग्याद कीजिए इस्तानी मान ग्याद करने के लिए हम को सीधा सीधा हम देखेंगे इसकी सरल बहुत सरल बिदी बिदी तो बहुत सारी है लेकिन हम बहुत ही सरल इसकी बिदी को हम बता रहे हैं आपको ये विधी सायद आपको पता भी होगी और नहीं भी हो सकती है तो इसको हम देखेंगे बराबर, अब देखेंगे यहाँ पर यहाँ पर हमारी यह संक्या है क्योंकि तीन का इस्तानी मान इसमें पूछे गाया है, तो तीन का इस्तानी मान तीन के बाद जितनी भी संक्या होती है अब यहां हम तीन है तो यहां हम तीन को लिख लेंगे इसके बाद जितनी भी संक्या इसमें आपको मिलेगी उसको हम जीरो मान लेते हैं जैसे एक, दो, तीन तीन संक्या है तो यहां पर एक, दो और यह तीन तो इस प्रकार से इसको हल कर लेते हैं अब इसके बाद इसमें पूछा गया है कि चार के स्थानिमान अब यहां पर देखें चार के स्थानिमान यहां पर फिर देखेंगे हम चार के स्थानिमान है तो चार के बाद एक जीरो तो यहां पर चार के बाद एक शंक्या एक जीरो इस प्रकार से इस तानिमान को हम पोस्षरल तरीके से इसको हम हम हल कर सकते हैं इसके बाद अगला प्रश्ण है तीसवा और अंतिम प्रश्ण है तो दी गई आकरती के छायंकित और अच्छायंकित वाग को दसमलो की रूप में लिखें तो बच्चों इसको हमको क्या करना है सबसे पहले तो छाइंकित भाग को हम गिलना है तो हम गिलनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस दुनी, बीश क्योंकि दस दुनी, बीश तो बीश जो भाग हैं यहाँ पर शाइंकित है, यहाँ हम लिख देंगे इसके बाद गिलनेंगे हम आज शाइंकित भाग तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और आट दहम, असी तो असी भाग जो है इसमें आज शाइंकित भाग है तो इस प्रकार से यह हमारा मेडलाइन टेस्ट पूरा हल हो जाता है बच्चो आसा है आपको यह हमारी गड़ित की समझाने की विदी पसंद आई होगी इसी प्रकार के अन्य और सेक्शनिक समागरी के लिए हमारे वीडियो में बने रहें, धन्यवाद